तो नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में जो मैं लेकर के आया हूँ वो Samsung Mobile फ़ोन का FRP अनलॉक करना बाय डोंगल के माध्यम से। सबसे पहली बात क्या, जैसे मैंने आप दोस्तों मैंने आपको यूएमटी प्रो डोंगल के बारे में सब कुछ पढ़ा दिया, मुझे लगता है मोस्टली कि क्वालकॉम सीपीयू को कैसे यूज करते हैं, मीडियाटेक सीपीयू को कैसे इस्तेमाल करते हैं, या सैमसंग जीएसएम 5.5.1 को कैसे इस्तेमाल करते हैं, इन सब चीज़ों के बारे में मैंने आपको डिटेल से बता दिया है। अब हम लोग जो सीखेंगे इस डोंगल के माध्यम से हम लोग प्रैक्टिकल कैसे करते हैं, मतलब हमारे पास कल को कोई मोबाइल फ़ोन आ जाएगा तो चालू मोबाइल फ़ोन, चालू मोबाइल फ़ोन का अगर देखा जाए तो जैसे मेरे पास ये मोबाइल फ़ोन आया है, सैमसंग का मोबाइल फ़ोन है, इस सैमसंग के मोबाइल फ़ोन के अंदर FRP lock लग जाए, क्या लगा हुआ है? FRP lock। आप आएंगे, मैं गौर से थोड़ा दिखाता हूँ। ये देखिए मोबाइल फ़ोन में FRP lock लगा हुआ है। क्या लगा हुआ है? FRP lock लगा हुआ है। तो इस FRP lock को हम लोग कैसे ओपन करेंगे, FRP lock को कैसे ब्रेक करेंगे, इसको हम लोग आज इस वीडियो में हम लोग आज डोंगल के माध्यम से सीखेंगे। तो सबसे पहली बात क्या है, सैमसंग का मोबाइल फ़ोन का FRP हटाना। FRP हटाने का तरीका क्या होता है? FRP हटाने के लिए जैसे सैमसंग का जे सेवन मोबाइल फ़ोन है तो इसको आप क्या करेंगे, G S M five point five point one इस सॉफ्टवेयर को आप ओपन करेंगे। इस सॉफ्टवेयर को ओपन करने के बाद आप सॉफ्टवेयर खोलेंगे। सॉफ्टवेयर खोलने के बाद आप इसके माध्यम से अनलॉकिंग करेंगे। कैसे अनलॉकिंग करेंगे, कैसे अनलॉकिंग करने वाले हैं, मैं आपको स्टेप बाय स्टेप पूरा वीडियो में आपको देता हूँ, वीडियो में बने रहें। और मेरा नाम राघवेंद्र और मैं E-tech Institute कानपुर से बात कर रहा हूँ, जहाँ पर आपको मोबाइल फ़ोन है, लैपटॉप है, इस तरीके से टेक्निकली रिपेयरिंग का कोर्स कराए जाते हैं, जहाँ पर आपको पूरा हार्डवेयर है, पूरा सॉफ्टवेयर है, बेसिक लेवल से लेकर के एडवांस लेवल तक की कंप्लीट आपको ट्रेनिंग दी जाती है। जो दोस्तों ऐसे हैं जो सीखना चाहते हैं तो हमारे पास आकर के सीख सकते हैं। और यहाँ पर पूरा 45 डेज़ का कोर्स होता है, 45 दिन में आसानी से आप सीख करके चले जाएंगे। तो हम बताते हैं कि आज सैमसंग के मोबाइल फ़ोन को कैसे अनलॉक करेंगे। सबसे पहले बार अनलॉक करने के लिए हमको अपने सिस्टम से कनेक्ट करना पड़ेगा। ये हमारे सिस्टम में कनेक्टिविटी आ गई है। सिस्टम में कनेक्टिविटी आने के बाद सबसे पहले क्या करेंगे, सैमसंग का देखेंगे आप अल्टीमेट जीएसएम 5.1 इसे हम ओपन करेंगे। जब ओपन करेंगे, ओपन करते ही आपके स्क्रीन में खुल जाएगा। कह रहा है please UMT card manager update now. आप कार्ड को क्या करेंगे, अपडेट करेंगे। तो हमारा कार्ड अभी अपडेट नहीं है, इसको हम अपडेट करेंगे। हम लोग अपने यूएमटी सपोर्ट में जाएंगे। ऐसा कई बार ऐसा होता है कि कार्ड हमारा अपडेट करने को बोलता है। कार्ड अपडेट करने के लिए आप लोकेशन में जाएंगे, इसके अंदर यूएमटी कार्ड मैनेजर सॉफ्टवेयर पड़ा है, इसे ओपन करेंगे।
ओपन करेंगे, एक मिनट रुक जाएंगे। ऐसा होता है डोंगल चेंज होता है क्योंकि क्लास में सीखने के लिए पाँच छः डोंगल होते हैं जिससे सभी लोग बच्चे प्रैक्टिस करते हैं। तो मैं देखता हूँ शायद मैंने दूसरा डोंगल लगा दिया है, इसको एक बार क्लोज करेंगे। क्लोज हो जाओ भाई। डाउनलोडिंग में जाएंगे, लोकेशन में जाएंगे, यूएमटी कार्ड मैनेजर में जाएंगे, यस करेंगे। अपडेट कार्ड काउंटर करेंगे, गेट इन्फो में जाएंगे, कार्ड आपका अपडेट हो गया है, क्लोज कर देंगे, क्लोज करेंगे, इसको क्लोज करेंगे, इसे ओपन करेंगे, यस करेंगे। जैसे यस करेंगे तो आपके स्क्रीन में सारा सॉफ्टवेयर खुल करके आ जाएगा। जब सॉफ्टवेयर खुल के आ जाएगा तो फिर सॉफ्टवेयर हमारा ओपन होगा। I accept agreement, accept, ये हमारा ओपन हो गया। ओपन होने के बाद आप इसमें सैमसंग में जाएंगे, सैमसंग के बाद अल्टीमेट को ओपन करेंगे, ये हमारा सॉफ्टवेयर ओपन हो गया। उसके बाद आप टूल्स में जाएंगे, टूल्स में जाने के बाद यहाँ पर आप क्या करेंगे, न्यू मेथड को सिलेक्ट करेंगे। ऐसे न्यू मेथड ले लिया। अब उसके बाद सबसे पहला काम करना है, प्राइमरी काम आपको क्या करना है, फ़ोन को कनेक्ट कराना है। तो ये मोबाइल फ़ोन, इस मोबाइल फ़ोन को आप क्या करेंगे, बंद करेंगे। तो दोस्तों हम लोग ये जीएसएम अल्टीमेट का पूरा प्रैक्टिकल भी कर रहे हैं और इस मोबाइल फ़ोन को क्या कर रहे हैं, FRP भी हटा रहे हैं। तो इससे हमको दो चीज़ें क्लियर हो जाती हैं। एक तो पहली चीज़ हमको इसका करने का तरीका पता चलेगा, दूसरी बात क्या है, हमको इसका प्रॉपर रिजल्ट समझ में आएगा कि ये जो भी सॉफ्टवेयर हम लोगों ने सीखा है उसको हम लोग कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं। तो आप लोग भी जैसे मैं कर रहा हूँ उसी तरीके से आप लोग भी मोबाइल फ़ोन की रिपेयरिंग करेंगे तो मैं कोशिश करता हूँ कि आप लोग भी मोबाइल फ़ोन को ठीक कर पाएंगे और जो आपने सीखा हुआ है वो आपके लिए बड़ा हेल्पफुल होगा, आपके लिए मदद करेगा। तो हम लोग क्या करेंगे, पहले सैमसंग के मोबाइल फ़ोन में अनलॉकिंग करने के लिए, फ्लैशिंग करने के लिए फ़ोन को डाउनलोडिंग मोड में ले जाना होता है। तो हमने इसका वॉल्यूम माइनस बटन दबाया, पावर दबाया, होम दबाया, ये देखिए कंटिन्यू करेंगे। जैसे कंटिन्यू करेंगे तो आपका मोबाइल फ़ोन क्या हो जाएगा, डाउनलोडिंग मोड में चला जाएगा। डाउनलोडिंग मोड में चला जाएगा तो डाउनलोडिंग मोड में जाने के बाद फिर हमारा मोबाइल फ़ोन डाउनलोडिंग मोड में शो होगा। एक बार फिर से हम इसको दोबारा करते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। वॉल्यूम माइनस बटन दबाया, होम दबाया और पावर। उसके बाद आप क्या करेंगे, इसका वॉल्यूम प्लस माइनस को अच्छे से प्रेस करके देख लेंगे। प्लस माइनस अच्छे दबने चाहिए। अगर प्लस माइनस सही से दब नहीं रहे हैं तो प्रॉब्लम है, आपका फ़ोन डाउनलोडिंग मोड में नहीं जाएगा, वो प्रॉब्लम क्रिएट करेगा। इस फ़ोन में काम्बो चिपकाना, नया काम्बो भी डाला गया है, तो ये आपका फ़ोन डाउनलोडिंग मोड में जा चुका है। जैसे आप देखेंगे आपका फ़ोन डाउनलोडिंग मोड में जा चुका है। अब हम लोग क्या करेंगे, इसको डाटा केबल के माध्यम से कनेक्ट कराएंगे। ये हमारी डाटा केबल है। डाटा केबल को क्या करना है, सिस्टम से कनेक्ट करना है। आप क्या करेंगे, डाटा केबल को सिस्टम से कनेक्ट करा देंगे। जब डाटा केबल को सिस्टम से कनेक्ट करा देंगे, जैसे सिस्टम से कनेक्ट कराएंगे तो आपका मोबाइल फ़ोन इससे कनेक्ट हो जाएगा। जब आपका फ़ोन कनेक्ट हो जाएगा तो कनेक्ट होने के बाद आप इसको रिफ्रेश करेंगे। ये देखिए कॉम सेवन लिख के आ रहा है। अगर हम इसको हटा देते हैं फिर इसको रिफ्रेश करेंगे तो हमारी कोई कनेक्टिविटी नहीं आ रही। अगर हम इसको लगाने के बाद ही हमारी कनेक्टिविटी आती है तो इसका मतलब है कि हमारे मोबाइल फ़ोन को ही पकड़ रहा है। जब हमारा मोबाइल फ़ोन कनेक्ट हो चुका है उसके बाद हम लोग क्या करेंगे, रीसेट FRP पे क्लिक करेंगे। जैसे रीसेट FRP पे क्लिक करेंगे तो हमारे फ़ोन को इसने पकड़ लिया है। यहाँ पर हमने न्यू मेथड के लिया है, Samsung mobile phone four connected, reading phone data. देखिए एक मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर जैसा चलेगा और ये FRP reset done. देखिए फ़ोन भी रीस्टार्ट मारेगा, क्लोजिंग सेशन रीस्टार्ट, आपका मोबाइल फ़ोन रीस्टार्ट हो गया। जैसे रीस्टार्ट हो गया तो इसका मतलब है आपके मोबाइल फ़ोन का FRP lock break हो चुका है। अब आप हटा देंगे, <coughs> कुछ समय का वेट करेंगे, इंतज़ार करेंगे, देखेंगे कि हमारे मोबाइल फ़ोन का FRP lock टूटा कि नहीं टूटा।
तो आज की वीडियो में दोस्तों मैंने बताया कि कैसे हमारे पास सैमसंग के मोबाइल फ़ोन आते हैं, जैसे जे टू है, जे टू प्रो है, जे फाइव है, जे सेवन है, इन मोबाइल फ़ोन का हम लोग FRP कैसे ब्रेक करते हैं। आगे की वीडियो में मैं आपको ये भी बताऊंगा आगे चल करके कि सैमसंग का जैसे एम ट्वेंटी है, ए ट्वेंटी है, एम थर्टी है, इनके अंदर अगर FRP लग जाता है तो कैसे ब्रेक करेंगे। सैमसंग के जितने भी मोबाइल फ़ोन आते हैं तो सारे मोबाइल फ़ोन को जो आप हार्ड रीसेट हैं वो हार्ड रीसेट तो आप नॉर्मली हाथों के माध्यम से ही कर सकते हैं, लेकिन जो FRP है वो FRP क्या करना पड़ेगा आपको, बाईपास करना पड़ेगा। जब FRP को बाईपास करेंगे तभी आपका मोबाइल फ़ोन क्या होगा, लॉक ब्रेक होगा, नहीं तो मोबाइल फ़ोन को लॉक ब्रेक नहीं होगा। तो ये पूरा सिस्टम हमारा मोबाइल फ़ोन ऑन होने दीजिए, ऑन होने जाने का हम लोग वेट करेंगे। जब तक ऑन नहीं होता तब तक हम लोग चलो थोड़ा सा आगे समझ लेते हैं। तो ये हमारा जो सॉफ्टवेयर है, इस सॉफ्टवेयर के माध्यम से हम लोगों ने बड़ा वन क्लिक, एक आसान से तरीके से हमने मोबाइल फ़ोन का FRP हटा लिया है। तो ये दोस्तों हमारा एक डोंगल आता है, इस डोंगल के माध्यम से हम लोगों ने मोबाइल फ़ोन में FRP हटाना सीखा है। तो आज की वीडियो में मैंने आपको बताया है कि मोबाइल फ़ोन के अंदर FRP को कैसे हटाया जाता है, या मोबाइल फ़ोन में FRP हटाने का तरीका क्या होता है, या FRP हटाने का सिस्टम क्या होता है। तो आज की वीडियो में मैंने आपको सैमसंग के मोबाइल फ़ोन में FRP हटाने का तरीका क्या है, FRP हटाने का सिस्टम क्या है, ये मैंने आज आपको बताया हुआ है। तो आप वीडियो आपको कैसा लगा, वीडियो आपको समझ में आया कि नहीं आया, या कोई भी डाउट्स होते हैं तो आप पूछें, क्लियर करें। या बहुत ऐसे स्टूडेंट हैं जिन लोगों ने मुझे फ़ोन किया हुआ है सारा जानकारी के लिए कि सर मुझे वीडियो में बहुत अच्छा समझ में आ रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है, जिससे मुझे सॉफ्टवेयर सीखने में बहुत सारी मदद मिल रही है। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और अच्छे से वीडियो को देखते भी रहें ताकि सब चीज़ों के बारे में जानकारी मिलती रहे। तो वीडियो को देखते रहें। तो हमने आपको जैसे बताया कि इस डोंगल के माध्यम से, ये देखिए हमारा डोंगल आता है, इस डोंगल के माध्यम से कैसे मोबाइल फ़ोन में FRP को हटाया जाएगा, इसके बारे में आज मैंने आपको पूरा वीडियो दिखाया हुआ है। वीडियो में आपको करके भी दिखाया है, समझाया भी है। तो हमारे पास इस तरीके से जितने भी सारे लोग होते हैं, या मैंने सॉफ्टवेयर के बारे में जो भी आपको बताया हुआ है, वो एक एक करके सारे टॉपिक के बारे में आपको क्लियर हुआ कि नहीं क्लियर हुआ, आप लोग मैसेज जरूर करें। और आप लोगों के जब कमेंट में मैसेज आते हैं तो हमको भी बड़ा अच्छा लगता है, हमारे लिए बड़ी हौसला अफजाई होती है कि चलिए आप लोगों को जो भी मैं वीडियो दे रहा हूँ वो वीडियो आपको पसंद आ रही है, वीडियो समझ में आ रही है, सारी चीज़ें एक एक करके क्लियर हो रही हैं। अगर आप <coughs> अगर आप देखेंगे हम लोग भी आपको मेहनत करके इतना वीडियो देते हैं तो आपके लिए हेल्पफुल होनी चाहिए। अगर हेल्पफुल नहीं है और वीडियो आपके लिए काम नहीं कर रही तो फिर बेकार है मेरा सिखाना। तो मेरा सिखाना तभी सक्सेसफुली हो सकता है जब आपको समझ में आए। ये वीडियो मैं उनके लिए देता हूँ जो ऐसे स्टूडेंट हैं जो लोग सॉफ्टवेयर के बारे में सीखना चाहते हैं लेकिन उनको कहीं से सीखने को नहीं मिला, या बहुत ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो मुझे फ़ोन करते हैं कि सर मैं एक जगह मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का कोर्स सीखने के लिए गया था, लेकिन वहाँ पर हमको सॉफ्टवेयर सीखने को नहीं मिला। उन्होंने हार्डवेयर के तौर पर अगर देखा जाए तो चार्जिंग कनेक्टर है, माइक है, स्पीकर है, रिंगर है, टच काम्बो, काटना वाटना लगाना सब सिखा दिया, लेकिन रिपेयरिंग के तौर पर अगर देखा जाए तो मेरे से मोबाइल फ़ोन अभी भी वापस जा रहा है। क्यों वापस जा रहा है? क्योंकि हम सॉफ्टवेयर का काम कर ही नहीं पाते। आज भी मैं आपको बताऊं, मार्केट में अगर रेशियो की बात करते हैं तो मार्केट में अगर 10 लोग होंगे मोबाइल फ़ोन में काम करने वाले, तो 10 में से 8 लोग ऐसे हैं जो सॉफ्टवेयर काम भैया बिल्कुल नहीं जानते। हाँ, अगर कहते सर जानते नहीं तो जानते कौन है? जानते वो लोग हैं जो ट्रेंड बंदे हैं। कौन बंदे हैं? ट्रेंड बंदे हैं, जो पढ़े लिखे बंदे हैं। या पढ़े लिखे का मतलब क्या है कि उन लोगों ने कहीं से जाकर के ट्रेनिंग लिया हुआ है, उस चीज़ के बारे में सीखा हुआ है, तभी वो आज पूरा फुल अच्छे तरीके से सक्सेसफुली काम कर पाते हैं। और वो उन लोगों को गुमराह कर देते हैं कि अरे सॉफ्टवेयर काम कठिन है, नहीं होगा, ये है वो है। आज मैं आपको बताना चाहता हूँ कि मेरे पास बिहार से मिश्रा जी हैं, उन्होंने फ़ोन किया कि सर मुझे सॉफ्टवेयर के बारे में सीखना है, सॉफ्टवेयर के बारे में जानकारी चाहिए। उन्होंने आज क्लास भी करी, सब चीज़ों के बारे में समझा। तो कह रहे हैं कि सर मुझे क्लास कराओ, दिखाओ, समझ में आएगा कि नहीं आएगा, ये सारी चीज़ें। तो एक दिन का उन्होंने क्लास किया। क्लास करने के बाद कह रहे हैं कि सर जी आज मैंने सॉफ्टवेयर के बारे में सीखा तो मुझे इतना सरल और इतना आसान लगा कि मैं सोचता था कि जिस बंदे के पास कोई भी फ़ोन आता था तो मैं उसके पास भाग के जाता था, ठीक करवा के लग आता था, सौ रुपये ले लेता था, मैं कस्टमर से दो सौ ढाई सौ ले लेता था। लेकिन बात यहाँ पर नहीं होती थी, बात यहाँ पर ये होती थी कि हम सोचते थे यार वो बड़ा कठिन काम होगा, उसने सॉफ्टवेयर इंजीनियरिंग का कोई बड़ा लंबा चौड़ा कोर्स कर रखा होगा इसीलिए कर पाता, मैं नहीं कर पाता। तो आज जब उन्होंने, मैंने उनको थोड़ा सा बताया, उनको टॉपिक के बारे में समझाया, तो उनको लगा कि अरे सर जी कितना आसान है, इतना आसान है कि बिल्कुल सर मैं कह ही नहीं सकता। तो मुझे भी बड़ी खुशी हुई कि आप लोगों को सारी चीज़ें मैं सिखाता हूँ, समझाता हूँ, आपको समझ में आता है, बहुत अच्छी बात है। या किस तरीके से काम सीखा जाता है, काम सीखने का तरीका क्या है, प्रॉपरली वे क्या है, इन सब चीज़ों के बारे में आपको वीडियो के माध्यम से मैं आपको देता हूँ। सबसे पहली बात, आप देखेंगे क्लास में किस तरीके से बच्चे सीख रहे हैं, एक एक करके वीडियो के माध्यम से कैसे काम कर रहे हैं, या जितने भी सारे क्लास के दौरान सारे लेटेस्ट इक्विपमेंट हैं, माइक्रोस्कोप हैं, ओसीए मशीन है, टूल्स हैं, या सॉफ्टवेयर संबंधित जितने भी सारे टूल्स हैं, वो सारे टूल्स क्लास में अवेलेबल हैं, वो सारे टूल्स क्लास में बच्चों को मिलते हैं और उनसे बच्चे प्रैक्टिकल करते हैं। जो भी लोग ऐसे होते हैं जो ट्रेनिंग लेना चाहते हैं, ट्रेनिंग लेने के लिए आना चाहते हैं, तो ये ट्रेनिंग सेंटर तो अपना कानपुर सेंट्रल रेलवे स्टेशन जो पड़ता है, कानपुर स्टेशन के जस्ट नज़दीक है, 300-500 मीटर की दूरी पर है, आप आराम से आ सकते हैं। रेलवे स्टेशन के वॉकिंग डिस्टेंस में है। और यहाँ पर एक मार्केट पड़ती है, सागर मार्केट, जहाँ पर आदमी दुनिया जान के जितने भी सारे लोग होते हैं सब मोबाइल फ़ोन लेकर के आते हैं, झोला भर भर के मोबाइल फ़ोन लेकर के आते हैं मोबाइल फ़ोन ठीक कराने के लिए। जब मोबाइल फ़ोन ठीक कराने के लिए आते हैं तो हम लोग वहाँ पर फ्री में मोबाइल फ़ोन ठीक करते हैं, उनका पैसा नहीं लेते। क्यों ठीक करते हैं? इसलिए ठीक करते हैं कि हमारा जो स्टूडेंट है उसको सीखने को मिल जाए, हमारा स्टूडेंट अच्छी तरीके से सक्सेसफुली सीख करके जाए। और आज मैं आपको बताता हूँ, बहुत ऐसे लोग होते हैं जो मुझे कॉल करते हैं, बताते हैं कि सर मैं एक ट्रेनिंग सेंटर में गया था मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का काम सीखने के लिए, वो बिल्कुल जीरो थे।
कर्नाटका के थे, वो बिल्कुल जीरो थे। वो कह रहे कि सर मैं एक ट्रेनिंग सेंटर में मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का काम सीखने गया था, वहाँ पर मैंने बड़ा एडवांस लेवल का काम सीखा, सीपीयू बनाना सीखा, एमएमसी बनाना सीखा, सब कुछ आ गया, लेकिन मैं मोबाइल फ़ोन में फॉल्ट फिर भी नहीं ठीक कर पाता। एक सर जी मुझे चार्जिंग कनेक्टर लगाने में प्रॉब्लम आती है। तो सर मैं उन स्टूडेंट्स के लिए बिल्कुल मैं कहना चाहूँगा कि जो आप बिल्कुल फ्रेशर हैं, बिल्कुल जीरो लेवल के हैं, तो सर जी आप एडवांस को तो अगर आप प्रेफर करते हो बिल्कुल प्रेफर कीजिए, लेकिन आज मैं आपको बताता हूँ अगर आपको बिल्कुल रिपेयरिंग आती ही नहीं है तो ऐसे एडवांस का क्या सीखने का फायदा कि आप मोबाइल फ़ोन में सीपीयू निकाल के लगा दो लेकिन फ़ोन को चालू ना कर पाओ, तो किस काम का। तो जाहिर सी बात है कि सर जी आपके लिए एक ऐसा कोर्स होना चाहिए जो बिल्कुल आपको जीरो लेवल से लेकर के हीरो लेवल तक के फिगर को तय करता है। और यहाँ पर जब आप मेरे पास सीखने के लिए आएंगे तो बिल्कुल बेसिक लेवल से मैं आपको ऐसे बच्चों को अनलॉकिंग फ्लैशिंग करा के भेजा है जो आज तक कंप्यूटर चलाना भी नहीं आता था। आज जो मोबाइल फ़ोन में सॉफ्टवेयर धड़ाके से मोबाइल फ़ोन में अनलॉकिंग फ्लैशिंग कर रहे हैं, सारे मोबाइल फ़ोन को लॉक खोलते हैं। क्यों? क्योंकि उनको एक एक चीज़ के बारे में प्रॉपर वे में उनको ट्रेनिंग आपको मिलती है। <coughs> तो दोस्तों आज की वीडियो में मैंने जैसे सैमसंग के मोबाइल फ़ोन में FRP को तोड़ने का तरीका मैंने आपको सिखाया हुआ है। और मैं आपको वीडियो के माध्यम से कहना चाहता हूं कि आज मेरे पास एक सहारनपुर के रहने वाले हैं रुचि जी, उन्होंने अपना मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग के लिए ज्वाइनिंग कराया हुआ है कि सर मैं ऑनलाइन आपका वीडियो देख देख कर मुझे इतना समझ में आया, मुझे इतना अच्छा लगा कि मुझे लगता है कि मुझे सॉफ्टवेयर रिपेयरिंग का काम या हार्डवेयर रिपेयरिंग का काम मुझे पूरा कंप्लीट सीख लेना चाहिए। क्यों सीख लेना चाहिए? वो कह रहे थे कि सर पहले मेरे भैया शॉप करते थे, भैया चलाते थे, बाद में हुआ यूँ कि कोई प्रॉब्लम आ गई जिस कारण से मैं मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग के शॉप को मैं ही देखता हूँ। अब वो शॉप में ऐसा हुआ कि अब उस शॉप को जब मैं देखता हूँ तो मुझे प्रॉपर नॉलेज है नहीं, मुझे इसी बहाने ऐसा होते करते होते करते मुझे कम से कम पाँच छः साल हो गया, लेकिन आज भी मैं पूरा काम नहीं कर पाता। क्यों नहीं कर पाता? क्योंकि मैं सीखने गया, सीखने नहीं गया, अपने मन से काम करते रहा। लेकिन मेरी जो ज़िंदगी की जो गाड़ी है वही तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ, तीन सौ, चार सौ, पाँच सौ पर अटकी हुई है, ऊपर नहीं बढ़ पा रही। ऊपर क्यों नहीं बढ़ पा रही? क्योंकि भाई जब हमारा काम ही हमसे वापस जा रहा है <coughs> भाई बात तो वहाँ पर होती है कि जैसे आपके पास कोई फ़ोन आया बनवाने के लिए, वो कहता है मेरे मोबाइल फ़ोन का लॉक खोल दीजिए, तो आप कहते हैं डेढ़ सौ रुपये में लॉक खुल जाएगा, तो कहते हैं ठीक है लॉक खोल दो। अब यहाँ पर बात आती है आप कर ही नहीं पाते, अब आप उस फ़ोन को रख लेते हो, उसको बोलते हो भैया शाम को मिल जाएगा फ़ोन। अब शाम को आप उस मोबाइल फ़ोन को लोगे, फिर अपने यहाँ से पाँच किलोमीटर, दस किलोमीटर, बीस किलोमीटर कोई दुकान होगी, वहाँ पर लॉक खुलवाने के लिए जाओगे। अगर बगल में खुलवाते हो तो वो बंदा बोलेगा जब तुम बगल में खुलता है तो वहीं जाके खुलवा लेगा, क्योंकि उसने भी तो सॉफ्टवेयर का बोर्ड लगा रखा है, उसी के बाद जाके करवा लेगा, तो आपके पास क्यों आएगा? तो आपका तो कस्टमर वापस चला गया, दूसरे के पास चला गया। तो उस कंडीशन में प्रॉब्लम क्या आती है कि हम नहीं कर पाते, बात यहाँ पर आती है। तो वो कह रहे थे कि सर हमको ऐसी बड़ी प्रॉब्लम फेस करनी पड़ रही थी, तो मेरे लाख मेरे पास काम तो हज़ारों रुपए का आता था, लेकिन मैं दो तीन सौ रुपये कैश कर पाता था, बाकी सारा काम किसी और के पास चला जाता था। तो उन्होंने सोचा कि क्यों ना सर मैं ही सीख लेता हूँ, आज पूरा अच्छी तरीके से काम कर पाता हूँ। एक बात मैं आपसे कहना चाहता हूँ कि जितने भी सारे लोग हैं कि अगर आप कितने भी सब चीज़ों को लेकर के अगर आपको नॉलेज है या आपको बहुत सारा एक्सपीरियंस हो गया है, बहुत सारी चीज़ों के बारे में जानकारी है, लेकिन वो जानकारी तभी कामयाब होती है, तभी कायम होती है जब आपको प्रॉपर तरीके से आपको पूरी अच्छी तरीके से ट्रेनिंग होती है। जब आपकी पूरी ट्रेनिंग होगी और पूरा कंप्लीट नॉलेज होगा तो आप अच्छी तरीके से काम कर पाएंगे। आज वीडियो के माध्यम से और भी कहना चाहता हूं कि हमारे पास राजीव जी हैं जो मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का कंप्लीट कोर्स सीख के गए हुए हैं और आज ही आए, उन्होंने अपना मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का सारा सामान परचेज किया, सारा टूल, सारा सॉफ्टवेयर और O C machine, bubble remover, DC supply, hot gun machine, सारा टूल, सारा इक्विपमेंट उन्होंने परचेज किया है। उनका टोटल अगर परचेजिंग मुझे लगता है सामान पड़ा होगा तो 25 से तीस हज़ार रुपये का सारा टूल्स आइटम पड़ा हुआ है। 25 से तीस हज़ार के अंदर मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का सारा टूल किट आ गया, बढ़िया ए लेवल का टूल, और उससे जा करके उनके मोबाइल फ़ोन की रिपेयरिंग दुकान ओपन होने वाली है। वो फिर वीडियो देंगे और वीडियो देने के बाद फिर मैं आपको रिव्यू डालूंगा, देखिए सर किस तरीके से बच्चे सीख करके जा रहे हैं और अपना मोबाइल फ़ोन रिपेयरिंग का काम कर रहे हैं। तो दोस्तों आज की वीडियो में मैंने आपको सैमसंग के मोबाइल फ़ोन के बारे में सिखाया हुआ है और वीडियो में आपको कैसा लगा, क्या सारी चीज़ें समझ में आई, स्क्रीन पर जो नंबर दिया हुआ है six three nine one seven double one, six three nine one two double one two double one, इस किसी भी नंबर पर आप कॉल कर सकते हैं। दिन में जब भी आप फ्री हो तो कोई टेंशन लेने वाली बात नहीं, आप वीडियो कॉल करें, वीडियो कॉल में क्लास लेते हुए देखें कि कैसे मोबाइल फ़ोन में रिपेयरिंग होती है, रिपेयर करने का तरीका क्या है, टेक्निक क्या है, किस तरीके से बच्चे सीख रहे हैं, तो सारी चीज़ों के बारे में आप देख सकते हैं और आराम से आप ट्रेनिंग लेकर के जा सकते हैं। तो आज की वीडियो में आपको कैसा लगा, क्या सारी चीज़ें समझ में आई, चैनल से जुड़े रहें, वीडियो को शेयर सब्सक्राइब करना ना भूलें, ताकि अगर हम आपको इतना मेहनत करके वीडियो देते हैं तो आप भी हमारे लिए मेहनत करें कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, ताकि आप जैसे जो ऐसे पर्सन हैं जिनको लाइफ में प्रॉब्लम आ रही है, काम नहीं कर पा रहे हैं, किसी भी चीज़ को लेकर के अगर वो बेरोजगार हैं, उनको जॉब नहीं मिल पा रही है या पूरा काम नहीं कर पा रहे हैं, अगर वो सीखना चाहते हैं तो इस लाइन में आकर के सीख सकते हैं। इस काम को सीखने में कोई बहुत ज़्यादा लंबा चौड़ा कोई खर्चा नहीं आता। मुझे लगता है कि पंद्रह से बीस हज़ार रुपये एक छोटा सा अमाउंट पैसा खर्चा करके इस कोर्स को सीखा जा सकता है और बहुत कम समय का कोर्स है। ऐसा कोई कोर्स ही नहीं है कि जो सर आप दो तीन महीने का काम सीख लीजिए, दो तीन महीने का काम सीखने के बाद हज़ार पाँच सौ रुपये कमाना शुरू कर दीजिए, ऐसा कोई कोर्स ही नहीं। आप अगर देखेंगे तो जो ऐसे लोग हैं जो बेरोजगार हैं, पूरा दिन फ्री बैठे रहते हैं, मोबाइल फ़ोन चलाते रहते हैं, तो इससे अच्छा मोबाइल फ़ोन को बनाना ही सीख लो भाई, आपका काम तो आएगा, एक हुनर है। अगर किसी भी आदमी के हाथ में हुनर है तो कभी भी बेरोजगार नहीं है। दुनिया में दो ही लोग आदमी बेरोजगार हैं, जिसके पास या तो हुनर नहीं है या तो उसके पास कोई अच्छा स्किल नहीं है। अगर उसके पास कोई स्किल है, कोई हुनर है, तो उसको ज़िंदगी में कभी कोई परेशानी नहीं है, नौकरी के लिए उसको भागने की ज़रूरत नहीं है, उसके पास खुद काम चल करके आता है। क्यों काम करेगा? उसको नॉलेज है। तो सर आपको वीडियो में कैसा लगा, वीडियो में समझ में आया कि नहीं आया, तो आप मैसेज जरूर करें, वीडियो को शेयर करें, वीडियो में बने रहें। थैंक यू दोस्तों।
Yeah.